हेलो नमस्कार दोस्तों, welcome back to my channel. मैं हूँ उषा एंड मैं स्वागत करती हूँ आप सभी का मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। तो कैसे हैं आप सब लोग दोस्तों? आई होप कि आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे और आपकी प्रेगनेंसी है वो एकदम से ठीक चल रही होंगी। तो दोस्तों, आप लोगों की दुआ से मैं भी एकदम ठीक हूँ, बिल्कुल स्वस्थ हूँ। तो दोस्तों, आज के वीडियो में हम कुछ Baby Boy Symptoms के बारे में बात करने वाले हैं, जिसके बारे में जो हमारी बड़ी बुजुर्ग महिलाएं हैं, ओल्ड वाइफ्स टेल्स है, वो क्या बताती हैं, और साथ ही मैं अपना खुद का पर्सनल experience भी शेयर करूंगी ताकि आप लोग भी कुछ हद तक अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपको क्या होने वाला है, एक Baby Boy होगा या फिर baby girl होगी दोस्तों। तो क्या होता है दोस्तों कि जैसे ही कोई महिला प्रेग्नेंट होती है ना, चाहे वो पहली बार हो या फिर सेकंड टाइम हो, तो उनके मन में ये जानने की जिज्ञासा बनी ही रहती है कि उसको क्या होगा, एक Baby Boy होगा कि baby girl होगी दोस्तों। तो आज के वीडियो में मैं अपना पर्सनल experience के आधार पर कुछ ही तीन लक्षण के बारे में बात करूँगी, जो आपको बताएंगे कि शायद आपको एक Baby Boy ही होगा अगर आप में भी वो लक्षण नज़र आते हैं तो। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं आगे वीडियो में वही लक्षणों के बारे में। लेकिन दोस्तों, मेरा वीडियो का या फिर चैनल का ऐसा कोई उद्देश्य नहीं है कि आप लड़का लड़की में भेदभाव करें, ना ही आप अपने बच्चों में कोई भेदभाव करें। दोनों को समान प्यार अधिकार देना चाहिए और समान प्यार करना चाहिए, है ना दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, फटाफट वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। लेकिन उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट कि अगर आप चैनल पर नहीं आए हैं, पहली बार विजिट किया है, तो प्लीज़ चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और बाजू में बने बेल आइकन को हिट करके ऑल पर प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी हर लेटेस्ट वीडियो है वो आप तक सबसे पहले पहुंचती रहे दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, फटाफट वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहला सिम्टम हम बात करने वाले हैं वो है आपके चेहरे के ऊपर और ताकि आपकी स्किन के ऊपर। तो दोस्तों, ऐसा माना जाता है हमारी जो बड़ी बुजुर्ग महिलाएं हैं, ओल्ड वाइफ्स टेल्स हैं, वो ऐसा बताती हैं कि अगर आपका चेहरा है वो प्रेगनेंसी के दौरान ज़्यादा निखर जाता है, ज़्यादा गोरा हो जाता है, आपके हाथ हैं, पैर हैं, वो बहुत ही ज़्यादा मुलायम हो जाने लगते हैं, है ना, आपकी प्रेगनेंसी का ग्लो बहुत ही ज़्यादा आने लगता है आपके चेहरे पर। तो ऐसा माना गया है कि आपने एक baby girl को कंसीव किया है दोस्तों। और सामने वहाँ आपका चेहरा है वो बिल्कुल काला हो जाता है, डल हो जाता है, आपके पिंपल्स निकल आते हैं, डार्क सर्कल निकल आते हैं, है ना, सूर्य आने लगती है चेहरे पर, ऐसा होना होने लगता है ना दोस्तों। तो माना गया है कि आपको एक लड़का होने वाला है। तो दोस्तों, अभी हम बात करते हैं दूसरे सिम्टम के बारे में। तो दूसरा सिम्टम है आपके चेस्ट को लेकर, आपके ब्रेस्ट के बदलाव को लेकर। तो क्या होता है कि हमारी बड़ी बुजुर्ग महिला ऐसा बताती है कि अगर आपके ब्रेस्ट है वो बहुत ही ज़्यादा भारी हो गए हैं प्रेगनेंसी के दौरान, फिर उसके निप्पल के आजू बाजू का काला कलर का जो एरिया रहता है ना, वो और और भी ज़्यादा चौड़ा हो गया है, उसके ऊपर छोटे छोटे दाने आपको दिख रहे हैं वाइट कलर के, या फिर उसमें से कुछ दूध जैसा भी आपको आठवें नौवें महीने नौवें महीने में अगर निकलता हुआ नज़र आता है ना, तो माना जाता है कि आपको एक बेबी बॉय होने वाला है दोस्तों। ठीक है, अभी हम बात करते हैं तीसरे सिम्टम के बारे में। तो तीसरा सिम्टम ऐसा है दोस्तों कि अगर आपका जो पेट का एरिया है ना, उसके निचले हिस्से में आपको लगातार हल्का हल्का मीठा मीठा दर्द बना रहता है थ्रू आउट प्रेगनेंसी में, आपको आठवें नौवें महीने में तो होगा ही, लेकिन अगर उससे पहले भी फर्स्ट और सेकेंड तिमाही में भी आपको अगर हल्का हल्का दर्द महसूस होता है ना पेट के निचले हिस्से में, तो भी माना जाता है कि आपको एक बेबी बॉय होने वाला है दोस्तों। तो ये थे वो तीन लक्षण जो अगर आपको भी अपनी प्रेगनेंसी में देखने को मिलते हैं तो पॉसिबल है कि आपको भी एक लड़का हो सकता है दोस्तों। तो दोस्तों क्या होता है कि पहली प्रेगनेंसी में जो मैंने आपको बताया कि आपके चेहरे का रंग, तो मुझे भी एक बे, बेटा हुआ है, दो, दो, दो साल का हो गया है, तो मुझे अपनी प्रेगनेंसी में मेरा चेहरा वो काला हो गया था। वैसे मेरा रंग है वो गोरा है, लेकिन प्रेगनेंसी में मेरा जो चेहरा था ना वो काला हो गया है। फिर उसका मेरे नाक नाक का शेप है वो बदल गया था, नाक बहुत ही बड़ा हो गया था, है ना, मतलब मेरा चेहरा बिल्कुल डल हो गया था, भद्दा लगने लगा था। ठीक है, तो मुझे मेरी प्रेगनेंसी में ये पॉइंट बिल्कुल सही बैठा था दोस्तों। अभी हम बात करते हैं दूसरे पॉइंट के बारे में। तो दूसरा पॉइंट भी है वो मेरे में सही बैठा था। मुझ मुझे भी है ना ब्रेस्ट में काफ़ी भारीपन महसूस होता था और छोटे छोटे दाने भी निकल आए थे दोस्तों। तीसरा सिम्टम है वो भी मुझमें ठीक बैठा था हंड्रेड एंड टेन परसेंट, क्योंकि मुझे भी पेट के निचले हिस्से में लगातार हल्का हल्का दर्द होता रहता था दोस्तों। तो दोस्तों आई होप कि आप लोगों को वीडियो थोड़ा सा भी इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thank you so much.